हेलो एब्रीबन आइम आस्था वेलकम टू गवर्मेंट जॉब जेन्य नॉटिफिकेशन यूट्यूब चैनल एक और न्यू पर्मानेंट भरती पर्मानेंट गवर्मेंट जॉब बेकेंसी नॉटिफिकेशन रिलीस हो गया है पोस्ट है ड्रग इंस्पेक्टर की ड्रग इं सिटीजन है भारतिय नागरिक अगर आप है तो आप इस पोस्ट के लिए अपलाए कर सकते हैं ग्रेट पे आप यहां देख रहे हैं चंगवन सो ग्रेट पे से आपकी सेलरी रहेगी पेवेंट यहां पर 9300 से 34800 तक रहेगा पेवेंट ग्रेट पे चंगवन सो यानि लेवल 9 से सेलरी रहेगी सेलरी काफी अच्छी रहेगी पोस्ट भी काफी अच्छी है ड्रग इस्पेक्टर की पोस्ट है काफी कैंडिडेट पसंद करते हैं और इस पोस्ट पर जो भरती है नोटिफिकेशन कम ही आते है इसका नोटिफिकेशन और यह जो भरती है पब्लिक सर्व procedure क्या रहेगा exam pattern क्या रहेगा यह जो notification है BPSC की तरफ से यह release किया गया है all India से apply कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि अगर आप बिहार से नहीं है तो आप apply नहीं कर सकते किसी भी state से आप belong करते हो आप इसमें apply कर सकते हो और इसका जो भी basic requirements रखी गई है selection procedure क्या रहेगा qualification क्या रहेगी एस criteria according to category application fees अगर आप जिस भी category से हैं और other states से भी हैं तो भी आपके लिए क्या रहेगी सारे points में आपके इसी video मैं के लिए करूंगी तो अगर आप इस post पर भरती चाहते हैं पर्मानिन भरती रहेगी post काफी अच्छे है अगर eligible हों तो जरूर apply कीजेगा application fees मैं आपको बता दूँगी आप जहां से भी जिस भी state से हैं या जिस भी category से हैं आपको कितनी fees पर करनी पड़ेगी ओके सो चलिए इसका notification देख लेते हैं और हाँ मैं आपको इस vacancy का notification लिंक में description box में दे दूँगी वहाँ से आप इसका notification रीडाउट कर लीजेगा चलिए अभी हम इसका notification देख लेते हैं तो यहाँ पर आप यह notification देख रहे हैं यह आप देख रहे हैं औसधी निरिक चक यानि ड्रग इंस्पेक्टर को हिंदी में औसधी निरिक चक कहा जाता है तो औसधी निरिक चक के पदों पर भरती के लिए भारती उमीदवारों से online आवेधन आमंतरित किये जाते हैं इंडियन सिटीजन से यहाँ पर applications invite किये जा रहे हैं ओफिसर वेप साइट आप देख रहे हैं www.bpsc.bis.nic.in categories wise आप देखेंगे post कम है इसमें post ज्यादा आती भी नहीं है तो post यहाँ पर 55 है categories wise आप देख लिजेगा यहाँ पर हम देखेंगे इसमें salary तो बेतनमान आप देख रहे हैं यहाँ पर pay band 9300 से 34800 ग्रेट पे 400 लेवल 9 से यहाँ पर salary रहेगी salary काफी अच्छी रहेगी section एक योगता क्या रहेगी qualification हम सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं post drug inspector की है तो यहाँ पर जो requirement रखी गई है वो है आपने भारत में किसी भी university से किसी भी state में किसी भी university से अगर आपने pharmacy pharmaceutical विज्ञान में इसना तक यानि graduation किया है या clinical pharmacology या microbiology में बिसे सग्यता के साथ अपने medicine में इसना तक किया हुआ है तो आप यहाँ पर apply कर सकते हैं so यहाँ पर all जो candidate है वो तो eligible नहीं रहेंगे लेकिन जो medicine या pharmacy जो आपने किया हुआ है भी pharma ग्रगा आपने किया हुआ है तो वो candidate यहाँ पर apply कर सकते हैं okay so यह अगर qualification आपके पास है तो आप इसमें apply कर सकते हैं अब हम बात करेंगे ये जो age बगर account की जाएगी वो भी हम date देखेंगे section की उक्ता से समधे सभी प्रवापत्र online आविदन भरने की अंतिमति थी है 16 December 2022 ओके application कब से start है मैं अभी आपको date बताऊंगी पहले यहाँ पर हम age देख लेते हैं उम्रसी में एक अगस्त दो हजार बाइस को noon time 21 बर्स और अधिक तम जो अनारक्षत candidate है जनरल candidate male candidate उनके लिए है 37 year पिछड़ा बर्ग अत्यंत पिछड़ा बर्ग male और female दोनों के लिए और अनारक्षत female के लिए 40 year 40 बर्स अनसुचे जाती जन जाती जो male female candidate है उनके लिए 42 year minimum सभी के लिए 21 year आपकी होनी चाहिए उसके बाद आपके category के रसाब से 37, 40, 42 यहाँ पर अपर race limit रखी गई है तो चलिए यहाँ पर selection procedure तो written examination होगा और interview होगा written examination और interview के वेस पर यहाँ पर आपका selection किया जाएगा अब इसमें दिया गया है written examination में सामिल सामान वर्ग के उम्मीदवारों को 40% लाना होगा qualify करने के लिए 40% पिछला वर्ग के जो candidate है उनको 36.5% अत्यनत पिछला वर candidate के लिए 34% आनसुचे जाती जन जाती female और दिब्यांग जन जो candidate है उनको 32% लाना जरूरी है written examination को qualify करने के लिए written examination MCQs types होगा चार जो आपके caution 4 options आपको दिये जाते हैं इसमें आपके चार पत्र होंगे 4 पत्र होंगे इसमें यानि caution paper आपके 4 होंगे प्रतेक पत्र में निमनलखित के answer 50 अंकों की 2 एकाई होंगी 50 पचास अंका यानि एक पेपर आपका 4 होंगे total 100 100 के होंगे एक पेपर 100 का तो total आपके 400 के होए और एक paper में ही पत्र में ही unit भी दी होंगी unit first unit second तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जैसे कि first पत्र जो आपका प्रिथम पत्र होगा उसमें एक आई एक एक आई दो दी गई है जिसमें फार्मस क्यूटिक्स और फार्मस यूटिकल विसलेशन पचास-पचास अंके रहेंगे दो-दो घंटे का दोनों में timing भी दिया जाएगा उसके बाद second जो पत्र होगा medicinal chemistry and pharmacognosy से होगा 50-50 marks का होगा इसमें भी 2-2 hours का timing दिया जाएगा तरती जो होगा वो anatomy, physiology and health education से होगा pharmacology and toxicology से होगा तो यहाँ पर आप देख रहे हैं total आपका 400 का होगा written examination 2-2 hours की लेकिन एकाई के answer पत्र के answer आपको हर एक एकाई में 2-2 घंटे का timing यहाँ पर दिया जाएगा इसके बाद आपको जब इसको qualify कर लेते हैं तो आपका interview होगा 50 marks का interview होगा return examination के पैणाम के आधर पर अधियाचित रिक्तियों की धाई गुना के बरावर संख्या में अभ्यारतियों को interview के लिए बुलाया जाएगा ओके चलिए अब दीखिए जो विहार state के candidate होगे और reserve category से ब्लॉंग करते होगे तो उनको तो relaxation मिल जाएगा लेकिन जो विहार state के नहीं है other state के है MP, UP, 36 गड़ या other किसी state के अगर आप है तो आप general candidate माने जाएगे general category में आपको यहाँ पर apply करना होगा ओके जो reservation है उसरे विहार के स्थाई नवासी जो होगे उन्हीं को दिया जाएगा यहाँ पर post को जो आपकी cast है उससाब से यहाँ पर code दिये गए है form fill up के time आपको देखना होगा तो आप इसको देख लीजेगा online आपको apply करना है अब इसमें आपके document से related दिये गए है क्या क्या document आपके लगेंगे तो वो यहाँ देख लीजेगा application fee समया देखेंगे जनरल candidate के लिए application fee 750 रहेगी किबल बिहार राज के जो अनसुच जाती जन जाती candidate हो उनको 200 रहेगी बिहार राज के स्थाई नवासी सभी अरक्षित और अनरक्षित female candidate जो बिहार state की है उनके लिए भी 200 रुपए रहेगी और दिब्यांक अभ्यारतियों के लिए भी 200 रहेगी अब इसके अलबा other state के जो भी candidate है किसी भी category से हो female हो, male हो, सभी के लिए 750 रुपए application fee से आपर pay करनी होगी ओके, सो ये application fee से है अब अगर आप चाहते हैं apply करना, तो इसके जो application है वो start होंगे 25 नवंबर से आज 23rd नवंबर है 25 नवंबर 2022 से start होंगे इसकी last day चाहेगी 16th of December 2022 16 December तक आप इसमें apply कर सकेंगे 25 नवंबर से लेकर के, इसकी official website से ही आप इसमें apply कर सकते हैं अगर आपने इसमें ये qualification आपके पास है, मैंने आपको बता दिया है, अगर आप इसमें interested हो, apply करना चाहें, तो आप कर सकते हैं लेकिन आप other state से apply कर सकते हैं लेकिन आपकी जो posting है, वो आपको बिहार state में ही मिलेगी और जो examination center है, वो भी आपको I think बिहार state में ही मिल सकते हैं अगर आप apply करते हैं, एक बार आप भी detail notification चेक किजिएगा, link description box में दे दिया गया है, thank you